नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर सत्यांदे मेडिसिंग स्पेशलिस्ट कलकरता से अब सभी को मेरे यूटूब वेडियो चैनल में स्वागत करता हूँ आज इस टॉपिक के बारे में आज सबसे मैं बात करने जा रहा हूँ वो है स्टेय यंग विद आयम सी अर्थात कैसे अप जिन्दगी भर यंग रह सको इंसान जितने है सारी दुनिया में सब के दिल में ये छुपी हुई इच्छा होता है कि हम हमेशा जिन्दगी भर के लिए बहुत स्वास्त रहे संदर रहे लेकिन कैसे उसका तो एक तरीका है उसके लिए थोड़ा सा बदलना पड़ेगा अपना हैबिट हम लोग जो सुबा से सामते जो खाना खाते हैं उसमें बाहर का बहुत चीज़ कहते हैं उसमें बहुत सरा टॉक्सिंस हम लोग बाहर से लेते हैं, जो किना आप क्लियर नहीं हो पाता है, ठीक से, उसको फाइट करने के लिए, सरी के अंदर जो टॉक्सिंस हम डालते हैं, फूट के दौरान, उसको क्लीन करने के लिए, जो सब्स्टिट्ट, जो फूट सप्लिमेंट्स खाना चाहिए, वह हम नहीं खाते हैं, अगर खाते भी होंगे, वह बाहर में जो मेडिसीन शॉप में मिलता है, बहुत तरीके की सप्लिमेंट्स, जो सिंथेटिक प्रोडक्ट होता है, उसका इस्तमाल करते हैं, जिसके चलते और बहुत बड़ी-बड़ी विमारी आने वाले दिन में हम लो की हिमालायन बेरी जूस, होता क्या है ये हिमालायन बेरी जूस, इसका नाम है सिवक्थान फोड, ये हिमालाय में पाया जाता है, बहुत minus 50 degree temperature को ये सहता है, इसके अंदर भरपूर मात्रा में, भरपूर मात्रा में oxygen पाया जाता है, इसको संजी बनी बोटी भोला जाता है इसको अगर रिगूलर बेस पे आख सेवन करते हो, सुबा नास्ता के बाद 200 ml पानी में उसको थोरा सा गरम करना परता है, गुंगुना पानी में, 20 ml हिमालायन बेरी जूस, अगर मिला के आप पीते हो, तो आपके तौचा में जो जुली आता है, जिसको हम लोग रिंकिल्स बोलते है, जो बुरा पा में आते है, जो थोरा सा उमर हो जाने से आता है, या रिगूलर वर्क एंटियर में, जैसे हम लोग बाहर निकलते है, धूप लगने के चलते हैं, जो धूप की जो यूवी रेज है, उसके चलते हैं, अपने तौचा में जो रिंकिल्स आता है, हम वो रिंक्ल से बस सकते हैं, अपना जो कीन का टोन है जो टोन से की अपदा स्कीन, वो बहुत मत्रा में बढ़ जाता है, एक दम यंग लूक आ जाता है सरीर में, उसके साथ-साथ यह हिमालान बेरी में जो चीज पाया जाता है, उसको सारा दुनिया में बोला जाता है, ब्यू यह Omega 7 उपर से हम लोग जो इंडियन परमपरा में जो हम लोग रहते हैं आमला सब को जानते हैं कि आमला क्या होता है आमला में आमला की गूम क्या है आमला में बहुत मात्रा में विटामिन C यानि एंटी ऑक्सिडेंट पाया जाता है ये माला इन बेरी में 50-30 जादा आमला से विटामिन C यानी एंटी ओक्सिडेंट पाया जाता है अगर ये रेगूलर वेसिस पे हम लोग इस्तेमाल करेंगे अगले 6 माइना में ये मेरा दावा है कि आपकी त्वाचा यंग लगने लगेंगे अप अंधर से अपना त्वाचा को सुंदरता दे पाएंगे इसके साथ साथ दूसरी प्रोड़क्त के बाड़े में जो हम आपको जानकरी देना चाते है हो है एलोवेरा फाइब्रा जूस IMC की 400 टाइप्स अप एलोवेरा सारा दुनिया में पाया जाता है यह पर्टिक्लोर एलोवेरा स्पेसिस से यह जूस बनाया जाता है जिसमें लिगनीं एंड सैफोनीं बोलके दो पोपर्टिस पाया जाता है यह लिगनीं जो है यह इनसान की सरीर में जो सिल है सिल की बहुत सारी लियर्स होते है argues cell जो है वह अपने आप बहुत सरा टॉक्सिंज पोड्यूस करते है उस टॉक्सिंज को बाहर निकलने में यह lignine बहुत काम करते है यह lignine अंधर से से के अंधर जाके यृस टॉक्सिंज को बाहर निकलता है और उपर से यह जो सेफुनिन ہے इसके नाम में छुपा हुआ है जो सोप इसके अंधर क्लींजिंग पॉपर्टीज होता है अपने इंटस्टाइन यानि अंत में जो विलाई होते हैं जिस विलाई के द्वारान हम लोग सुभा से साम तक जो भी खाना खाते हैं उसका जो निर्ट्रिशन है वो विलाई से सरी के अंदर खाना हम लोग खाते हैं उसका निर्ट्रिशन उस विलाई से अबज़ा पॉपर्डी हो नहीं पाता है यह सैफोनी जो है यह सैफोनी उस विलाई को विलाई का जो टॉक्सिंस उसको क्लीन करता है यानि आपके शरीर के अंधर जो जमी हुई टॉक्सिंस है यह अलोवरा जूस पीने की तरीका क्या है रात में आपका जैसी डिनर खतम हो जाता है उसके बाद 200 एमिल वाटर में 30 एमिल अलोवेरा जूस मिलाईए और उसको पी जाईए ऐसे अगर लगतर आप 6-7 माहिना यह हम हिमाला एंबेरी अलोवेरा जूस आप पीएंगे आप पी पाते हो तब यह मेरा दावा है आप अपने आपको बहुत बड़ी बड़ी बीमारी से बचा सकते हो इसके साथ साथ और जो तिसरी पोड़ा के बारे में मैं जान करी दूँगा आपको ओ है स्रीतुलशी जिसके बारे में मैं अल्रेडी आपको एक वीडियो दे चुका हो उसको दोबरा प्रेफरेंस के चर्थ तोर पे देख लिजेगा यह स्रीतुलशी अगर सुबा खाली पेट में एक कब गुंगुना पानी में दो ड्रॉप मिला के अब पीते हो और साथ साथ रात में भी सोने के टाइम एलो विराज उस पीने के बाद एक कब गुंगुना पानी में फोड प्रॉप मिला के आप पिते हो ऐसे करके लगातर अगर पिते रहेंगे तो देखिएगा जितने अलरजी के करन से अपने इस इनसान के सरीर में बिमारी आती है जैसे जुखाम सर्दी जुखाम हो गया बहुत सरे स्कीन की एरफ्षन्स हो गया जैसे पिम्पल्स हो गया यह परिवार में चोटे से लेके बरेत्व जितने परिवार में मेंबर्स है सब को खाने के साथ आप यह तीनों प्रोड़ाक्त इस्तेमाल करवा पाते हो तो यह मेरा दावा है कि आने वाले कल में आपके घर में होने बरे-बरे बिमारी को आप अपने आप रोख पाओगे उप अपने पैसा आप अपना मेडिकल बील के पीछे खर्चा करते हो अपका मेडिकल बील बहुत बहुत ज्यादा कम हो जाएगा या ना की बराबर हो जाएगा यह मैं दावा करता हो मैं आशा करूँगा, ये वीडियो आपको अच्छा लगा है अगर अच्छा लगा है तो इसको शेयर किजिए, लाइक किजिए और हम जो टीप्स आपको आज दिया है इसको आप इस्तेमाल किजिए, इसको आप फॉलू किजिए इस स्क्रीन में जो नमबर दिखाई दे रहा है अगर आपको ये पोड़क्त के बारे में और जल्ड शीए या पोड़क्त अपिस्तेमार करना चाहते हो इस नमबर में संपर्क किजिए आपको पता दिया जाएगा आपको ये पोड़क कहां कैसे मिलेगा उसके साथ साथ मैं विदा लेता हूँ, अच्छा रहेगा, खुश रहेगा, सुस्त रहेगा, सुन्दर रहेगा, नमस्कार